हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के ब्लॉग की शुरुआत अभी मैं कर रही हूँ शाम के टाइम से, और आप सभी से रिक्वेस्ट है उन लोगों से जो पहली बार मेरे चैनल पर विज़िट करते हैं कि please आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए जब आप वीडियो देखते हो, और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स के साथ में। पशु बांध दिए बाहर और चेतन गया इनको हरी घास लेने, तो मैं भी चलती हूँ। दाल में मैंने तड़का लगा दिया और चावल मैंने रख दिए चढ़ा के। तब तक मेरे चावल होंगे, तब तक मैं घास ले आती। ये दे दिया हमने इनको घास खाने को हरा, और ये खा रहे हैं हरी घास। बस हरी घास का क्या है, अब तो नाम की हरी घास बची हुई है। ये देखिए थोड़ी थोड़ी करके ना मैंने दे दी है इनको जितनी थी। और अब मुझे करना है ब्रेकफास्ट, और फिर चलते हैं खेत की तरफ।
और पशुओं को घास देने के बाद में मैं बैठ गई हूँ यहीं पे साइड में। ये देखिए यहाँ पे पशु है और यहाँ पे मैं बैठ गई हूँ क्योंकि आज ना मेरी तबीयत सही नहीं लग रही है, मुझे कोल्ड फीवर और आंखें भी लाल लाल सी हो गई है। ये कल ना जैसे धूप पे काम किया और उसके बाद में पानी वगैरह पिया ना ठंडा, तो इसके कारण लगती है मुझे हो गया ये। पर खेत का काम है अब करना तो पड़ेगा। मम्मी आवाज़ लगा रहे, हाँ जी ना ले चेतन फिर चलते हैं।
और उसके बाद में मैं पहुंच गई थी वहीं पर खेत में, जहाँ पे कल मैंने ये खेत साफ़ किया था। तो आज हम इसमें जोतेंगे हल, और हल जोतने से क्या होगा कि ये जो इसके मक्की के डंठल है ना पिछले, इनको निकालेंगे और इस खेत की सफाई करेंगे। फिर इसकी जो मिट्टी है वो नरम हो जाएगी और इसके बाद में फिर हम इसमें गोबर फेंकेंगे। वो तो बाद की बात है, खैर जब फेंकेंगे तब सही, बट आज हम आए थे बैलों के साथ में। और आपको पता है मेरे साथ बहुत सारे लोग जुड़े हैं, उनको पता है कि मैंने यहाँ पे खुद हल चलाया था, बट इंसान एक जैसा नहीं रहता हमेशा, इंसान का शरीर हमेशा एक जैसा नहीं रहता। तो अब मेरे दर्द होती है पीछे गर्दन में, जिसके कारण मैं हल नहीं जोत सकती। तो इसके लिए मैंने बोला था, ये हमारे ही गांव के हैं मामू जी और ये दिहाड़ी लेते हैं बैल जोतने की। तो मैंने इन्हीं को कहा था कि हमारे खेतों में भी बैल जोत देना और हमारे खेत भी जोत देना, तो हम आपको पैसे देंगे, मतलब दिहाड़ी देंगे। तो इससे मान गए ये, और आज सुबह हम यहाँ पर आ गए थे। तो मन तो मेरा भी करता है कि मैं खुद ये काम करूं, पर अब नहीं कर सकती क्योंकि मेरा शरीर अब इस काम करने के लायक नहीं रहा है। सो मुझे बहुत दुख भी होता है कि जब हमें पहले ज़रूरत थी ना, कई ऐसे काम होते हैं जो हम खुद करते हैं, बट जब ज़रूरत होती है ना किसी चीज़ की तो वो मिलती नहीं है, और अब जब मिलती है तो अब उस चीज़ का क्या फ़ायदा, मिली और ना मिली एक बराबर है वो। तो इन्होंने आधा खेत पहले ही जोत दिया था जब तक मैं यहाँ पहुँची, और उसके बाद में ये आधा यहाँ पे, और हमें यहाँ पे बज गए थे दो से ढाई, क्योंकि ये बहुत बड़ा खेत है, आपको दिख भी रहा होगा। पर हमारे यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पे ट्रैक्टर नहीं जोता जाता, ट्रैक्टर से जुताई नहीं होती है खेतों की, तो हम करते हैं हल और बैलों के साथ ही खेतों की जुताई।
और मैंने जो पीछे वाली जुताई की थी खेतों में, उसकी वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप सभी को। अगर आप सभी के पास टाइम होगा तो प्लीज़ देखिएगा आप भी एक बार उस वीडियो को। और ये देखिए खेत जोतने के बाद में फिर इन्होंने बैल यहाँ रख दिए थे लास्ट में और ये खोल रहे थे बैलों को, क्योंकि अब हमने जाना था घर की तरफ। खाना खाना है, बैलों को भी प्यास लगी होगी। तो अब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। और मुझे भी बहुत ज़्यादा प्यास लगी थी। इन्होंने तो खोल दिए, बट हमारे पास अभी हल भी होगा, बैल भी होगे, तो ये भी सिर पे उठा के ले जाने पड़ेंगे। और देखिए क्या हालत होगी है मेरी, एक तो तबीयत सही नहीं है आज, और पता नहीं क्या होता है, मैं भी हफ्ते में कितनी बार बीमार हो जाती हूँ। सच में मैं सोचती हूँ कि लोग मुझे सोचते होंगे कि कृष्णा पता नहीं नाटक करती है बीमार होने का, पर नहीं, मैं नाटक नहीं करती हूँ। शायद आप लोगों को भी पता चल जाता होगा जब मैं ठीक होती हूँ तब भी, और जब मैं बीमार होती हूँ तब भी, क्योंकि असलियत सामने आ जाती है। और ये पानी मैंने थोड़ा सा यहाँ पे पिया, खाली हो गई बॉटल। तो अब हम चल पड़ेंगे डायरेक्टली घर को। और घर में खाना खाने के बाद में रेस्ट करने का तो कहाँ टाइम मिलता है हमें, बहुत कम मिलता है, नहीं मिल पाता। और इसमें मैंने आगे ना एक बहुत ही सुंदर सी तस्वीर मतलब क्लिप छोड़ी है। ये देखिए यहाँ पे ये मोंकीज़ है, ये मेरे घर का दृश्य नहीं है, ये किसी और के घर का है। बाकी देखिए यहाँ पे खेल रहे हैं, ये मोंकी है, लंगूर है, सॉरी मोंकीज़ नहीं है, लंगूर की मस्ती हो रही है। ये देखो अपने बच्चों के साथ खेल रहे हैं और पता नहीं यहाँ पे ये क्या खा रहे हैं। मैं पता क्या सोच रही थी, मैं सोच रही थी कि ये जो बाल्टी है ना, ये इसमें घुस जाता, इसका मुंह तो निकलता नहीं, बट ये बहुत शैतान होते हैं। ये देखो कैसे बैठा है। मैं कब से सोच रही हूँ कि कब जैसे ये घुस जाए इसमें। मैं इसको बड़ी देर से देख रही थी ऐसे ही, पर ये नहीं, ये बहुत शैतान होते हैं हमसे ज़्यादा। और यहाँ पे देखिए ये घर है किसी का, घर के आगे इन्होंने कितनी तबाही मचा करके रखी है, बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है। ये देखिए यहाँ कभी वहाँ, कभी इस पेड़ से, कभी उस पेड़ से, ये अपने बच्चों के साथ में मस्ती कर रहे हैं। इंसान ही नहीं, जानवर भी देखिए, जानवरों को भी जो प्रेम प्यार की भावना होती है वो होती है। और ये देखिए कहाँ पे बैठ के दूध पिला रही है। आखिर माँ माँ होती है, फिर वो इंसानी माँ है या जानवरों की माँ।
बड़े प्यार से बैठे थे। ये देखिए कैसे झूल रहे हैं, इनको शायद मज़ा आ रहा है यहाँ झूलने में। और ये है यहाँ पे मेरे वाला बंदर लंगूर, ये मेरे साथ लड़ाई करता है, देखो कैसे कर रहा था। ये सुबह की क्लिप है जब चेतन पेड़ पे चढ़ा था, मैं घास लेने गई थी तो मैं बोली थी मैं छोटा सा डंडा उठा करके कि हम लड़ाई करेंगे, तो मुझे बोला था मम्मा इसको नीचे रखो, नीचे रख दो मम्मा, मैं इसको बुला रही थी तो बोला इसको छोड़ दो पहले, ये ले लो बड़े वाला डंडा, ये देखो, और इसको तोड़ के दिखाओ। मैंने बोला मुझसे नहीं टूटेगा। और यहाँ पे मैंने म्यूट कर दिया है क्योंकि ये ना चिल्ला रहा था इसलिए। और इसको मैं पता क्या पूछ रही थी, ये देखिए इसको मैं पूछ रही थी कि आप किसके बच्चे हो, तो ये पता है क्या बोल रहा था, ये बोल रहा था कि मैं पापा का बच्चा हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए पर इसकी ज़ुबान से ना पापा, मेरे से पहले इसके पापा का नाम आता है इसको याद, फिर बोलता है मम्मा, पहले पापा बोलेगा फिर उसके बाद में मम्मी बोलेगा। मैं बोल रही थी आपके बाल बड़े हो गए, तो बोला था कटिंग हम करवा देंगे मम्मी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय माता दी।